तो दोस्तों, अगर आपको याद होगा, कुछ महीनों पहले मैं एक छोटे से गांव में गया था कुछ बर्ड्स को शूट करने के लिए। चूँकि ये विंटर्स का टाइम था तो एक बर्ड स्पीशीज़ है, Spring, Summers और बरसात में बुग्यालों में रहती है, लेकिन जैसे जैसे सर्दी पड़नी शुरू होती है, जैसे जैसे मौसम ठंडा होता है, तो ये जो स्पीशीज़ है ये बुग्यालों से नीचे जो गांव हैं उन छोटे छोटे गांवों में आती है। और इस स्पीशीज़ का नाम है Snow Pigeon. तो जिस गांव में मैं गया था वहाँ पे विंटर्स में काफ़ी सारे Snow Pigeons आते हैं। तो एक मॉर्निंग की बात है, मैं सुबह सुबह उठा and instead of going to the forest मैं उसी घर की छत पे गया एंड मैंने देखा कि दूर घाटी में नीचे की तरफ एक फ्लॉक था Snow Pigeons का जो कि सोर कर रहा था। जैसे मैंने उस फ्लॉक को देखा, मेरे दिमाग में तुरंत एक आइडिया आया। तो इन Snow Pigeons की एक हैबिट थी कि वो उस घाटी से उड़ते थे एंड जो हमारे घर के आसपास के खेत थे उन खेतों में हमेशा हर मॉर्निंग फीड करने आते थे। तो जैसे मैंने उन Snow Pigeons को देखा, मेरे दिमाग में तुरंत एक आइडिया आया। मैंने सोचा कि I will make a continuous slow motion shot of the snow pigeons जब तक कि वो उस घाटी से उड़ के जो मेरे घर के आसपास के खेत थे उनमें ना आ जाए। तो मैंने अपने कैमरे को स्लो मोशन पे सेट किया and this is the sequence which I shot of this snow pigeons जो उस दूर मधुगंगा जो नदी बह रही है उस घाटी में उड़ रहे थे और वहाँ से उड़ के वो नॉन स्टॉप हमारे आसपास के खेतों में आए। तो this is one non stop shot of this beautiful snow pigeons and I wanted to share this with you.